अैं दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारी दिल छुशिया सेंडर में चलिए आज हम पर कौटिंगिस कर का रहे हूत हम यह रहे हैं हम नार्मेली ले रहे हैं हम यहां लेंगे दो इंच दो पॉइंट ऐसे और यह हम गहराई लेंगे तीन इंच आप चार पांच आप अपने हिसाब से जितना चाहिए रख सकते हैं नॉर्मली रख रहा है इसे तीन इंच लेंगे अब इन निसानों को हम मिला देंगे हम यहां पे गोलाई देंगे आप यहां पे डिजाइन भी बना सकते हैं दिल का फिगर जो चाहिए आप डिजाइन दे सकते हैं और इस गोलाई को गहराई कम ज़्यादा आप कर सकते हैं देखिए हम इस गहराई में बना रहा हैं अब हम इ अब हम सिल्ला बता रहे हैं हम यहां उरेव पट्टी लगाएंगे हम अंदर के तरफ मोड़ेंगे आप चाहे तो यह पर पाइपीन लगा सकते हैं तो देखिए हमने अल्रेडी उरेव पट्टी काट लिये चलिए इसे लगाते हैं हमने इसे लगा लिया लगाने के बाद यहां पर हलका हलका नाखुन से प्रेश कर लेंगे हम पूरे में और हम यहां पर आप जितना चाहे उतना चोड़ी पट्टी ले सकते हैं हम इतना पट्टी देंगे शिलाई करके फिर दिखा रहे हैं हुआ है इस शिलाई कर ली हमने इधर जो इस्ट्रा कपड़ा बच रहा है इन सब कटिंग कर लेंगे हम कटिंग कर ली मैंने अब आप चाहें तो इसकी तूरपाई कर दे या फिर इसे पलट के शिलाई लगा लेक में शिलाई लगा रही है ऐसे करके इसे फोल्ड करके हम शिलाई लगाएंगे चलिए पूरी में शिलाई लगा कर दिखा रहे हैं अब किन्यों के मिन शिलाई कर ली में अब शिलाई करने के बालाद आप कच्छी सिलाई लगा लेंगे तुरपाई के लिए अब हम दोनों बाजू में एक साइड यहां पर कटिंग करेंगे आगे वाले पार्ट में कोल्ड स्लीप्स बनाते टाइम हम पहले कभी नहीं कटिंग करेंगे यह बाजू बन जाने के बाद तब हम आगे वाले पार्ट में कटिंग करेंगे यहां पर तो यह चीज कटा हुआ है यहां पर हम गहराई ले लेंगे ज्यादा और इसकी कटिंग कर लेंगे कटिंग करते टाइं में पर निसान लगा लेंगे ताकि समझ में आया गए कपाठ ताइज करते हैं सूट में इस बाजु को हमने बाजु का गो लाई दू इंच दू पॉइंट पे काटी थी और उसके बाद थोड़ी सी शिलाई करी मैंने दू इंच दू पॉइंट पर काटी थी और थोड़ी सी यह मोड़ा मैंने तो दू पॉइंट इसमें लगा होगा तो धाई इंच हुए हम यहाँ पे इंची टेप से यहाँ से नापेंगे जहाँ से सोल्डर हमेर जोइंट हुए है यहाँ से हम धाई इंच नापेंगे यहाँ कि anthropiconosol लेंगे अप मेगके निशाद लेगा दुटार दौट से दीखा कर दो इंच अटीओंवीमा का पंपारा दौह ईदेखा रहा है कि आनम कुछे और दौफ porta दौकॉर लेखा सब्सक्राशिये होना दौल सब काम दीताक्षन निशान लेखा लिया है इधर भी दूप पॉइंट पर कटिंग की थी मैंने इतना छोड़के तब हम बाजु लगाएंगे इस पर चलिए हम बाजु चोड़ाते हैं यह जहां पर हमने निसान लगाया था यह यहीं से लगएगी तो यहां से स्टार्ट करेंगे हम देखिए यह कट पर आ रहा है यहीं आना चाहिए बाजु में शिलाय लगाते हैं वैसा हम नौर्मली शिलाय लगाते आएंगे यहां पर शिलाय कर रही है तो हम यहां पर इस लगाएंगे इस कट तक हम शिलाय लगाते आएंगे फिर यह पाथ हम यहां रखेंगे हम इस पर डबल शिलाय लगा ले रहे हैं देखिए डबल शिलाय लगा लिया मैंने इसको इस कंदे को शिलाय के बाद यह जो दीख रहा है इसको रखने के लिए हम यहां पर इस पर रखके एक पट्टी शिलाय लगाएंगे देखिए मैंने एक पट्टी ले लिया नॉर्मल इससे थोड़ा फोल्ड कर लेंगे फिर हम यहां से रखके शिलाय लगाएंगे इस साइड से भी हम इससे फोल्ड कर लेंगे इसको ऐसा करके इस पर नाखुन लगा लेंगे हम इससे हम ऐसे फोल्ड करके यहां सिलाय लगाएंगे इससे आप चाहे तो इससे तूरपाई कर दे या फिर ऐसा पलटके इस पर सिलाय कर दे मैं सिलाय लगा रही हूं इस पर सिलाय के जितना मार्जिन था इसको अंदर करेंगे और हम इस पर सिलाय लगाएंगे इसके बाद इससे निकाल लेंगे देखिए अंदर कितना फिनिशिंग के साथ यह लगा है यह हमने चीट बटन वाले भी लगा लिया है चलिए दिखा रहा है यह कितनी प्लीशिंग से हमने कोड़ बाज़ी चड़ा लिया है और आपको हमारे वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में बटाएं और प्लीश हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें आई हम इसे जूम करके दिखा रहा है कितना प्यारा हुआ है देखिए अब हम दूसरा बाजू भी त्यार करके फिर दिखा रहे हैं देखिए हमने दोनों बाजू है तैच कर लिया एक यह रा एक यह बाजू आप इसे बड़े बाजू में भी कर सकते हैं बड़ा मीडियम चोटा जिस बाजू में भी आप अपने हिसाब सही से कम चोटा बड़ा रख सकते हैं नमस्कार